हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे, सभी बहुत खुश होंगे। तो आज मैं जो मैंने पिछला व्लॉग डाला था उसके आगे से ही मतलब उसकी इवनिंग से मैं शूट कर रही हूँ। मतलब करीबन चार बजे के आसपास से मैंने शूट स्टार्ट किया था। तो सबसे पहले तो कुछ सब्ज़ियाँ लेके आए थे मार्केट से मम्मी, तो वो मैं वॉश कर रही हूँ। मिर्ची, धनिया, कच्चे केले वगैरह। कच्चे केले और धनिया तो मैंने ही मंगवाया था क्योंकि अभी मुझे कुछ बनाना है तो उसमें ये यूज़ होगा। क्या मैं बना रही हूँ वो आपको थंबनेल देख के पता चल गया होगा, नहीं तो आप आगे वीडियो देखेंगे तो आपको पता चल ही जाएगा। तो सबसे पहले मैं उसके लिए भिगो रही हूँ इमली। तो एक छोटे से बर्तन में मैं निकाल दूँगी इमली जितनी मुझे लगेगी। मुझे बनानी है इमली की चटनी, जो खट्टी मीठी वाली चटनी बनती है वही। तो इमली की चटनी बनाने के लिए हमेशा मैं इमली के साथ गुड़ भी भिगो देती हूँ। अगर इमली के साथ गुड़ भिगो देते हैं तो उसका बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। अगर हम शक्कर वाली चटनी बनाते हैं तो वो भी अच्छी लगती है, लेकिन गुड़ वाली चटनी का तो टेस्ट अलग ही आता है। और उसके बाद दोनों को मैंने मिक्स करके और उसमें मैंने पानी मिला दिया और उसको भिगो दूँगी मैं पंद्रह बीस मिनट के लिए। उसके बाद मैंने ये देखिए सफ़ेद वाले मटर बॉईल किए थे, मतलब मैंने भिगो दिए थे मॉर्निंग में ही। और उसके बाद थोड़े से ये टाइट रहते हैं, मतलब अर्ली मॉर्निंग में भिगोना भूल गई थी तो मैंने बारह, साढ़े बारह बजे दिन में भिगोए थे। तो इसके लिए पहले मैंने इनको बॉईल कर दिया। तो हल्के से ही ये कच्चे थे। उसके बाद मैं इसमें मिला दूँगी कच्चे केले। तो मैं आज बना रही हूँ पानी पूरी। तो उसके लिए मैं बनाऊँगी ये रगड़ा, जो पानी पूरी का मसाला रहता है उसे रगड़ा भी कहते हैं, मसाला भी कहते हैं। तो वो, तो उसके लिए मैंने जिसमें मटर बॉईल किए थे उन मटर के साथ ही मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड किया और उसी में मैंने ये कच्चे केले मिक्स कर दिए। तो उसमें मैं ऐड कर दूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। वैसे ये जो रगड़ा होता है इसको फ्राई नहीं किया जाता है, फिर भी कुछ लोग फ्राई कर लेते हैं, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं होती है। जो स्ट्रीट स्टाइल पानीपूरी होती है उसमें रगड़ा कभी भी फ्राई नहीं किया जाता है। तो मैं भी उसी स्टाइल में बना रही हूँ, बस जैन पानीपूरी बना रही हूँ। इसके लिए मैंने केले यूज़ किए हैं, इसके अलावा कोई भी इसमें फ़र्क नहीं है। तो केले और मटर मैंने बॉईल करने के लिए रख दिए हैं और जो सुबह के खाने के बर्तन थे जो हमने वॉश करके रखे हुए थे वो भी मैं हाथों हाथ उनकी जगह पे मैनेज कर रही हूँ। उसके बाद कुछ बर्तन मेरे पड़े हुए हैं तो देखती हूँ कि अगर मैं पहले कर पाई तो पहले कर दूँगी, अदरवाइज़ बाद में करूँगी। तो ये जो हरा धनिया लेके आए थे उसके पीछे से थोड़े से डंठल मैंने निकाल दिए और उसको मैं रफली चॉप कर रही हूँ क्योंकि मुझे इसकी चटनी बनानी है। उसके बाद मैं इसे अच्छे से दो पानी से वॉश कर दूँगी ताकि अंदर जो भी धूल मिट्टी रहती है वो सारी निकल जाए।
तो इस तरह से हमें सारी सब्ज़ियाँ हमेशा धो के ही यूज़ करनी चाहिए, बिना धोए कभी भी कुछ भी यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि काफ़ी सारी इम्प्योरिटीज़ होती है इनमें, तो वो सारी अगर हम वॉश कर लेते हैं तो निकल जाती है। उसके बाद मिक्सी का जो छोटा वाला जार होता है उसके अंदर मैं डाल रही हूँ हरा धनिया और चार से पाँच हरी मिर्ची। जो पानी पूरी का तीखा वाला पानी होता है वो मैं बना रही हूँ, तो उसके लिए मैं ये जार में मिक्स कर रही हूँ। और अगर हरा पुदीना हमें मिल जाता है तो वो उसकी पत्तियाँ भी मैं इसमें ऐड करती हूँ, लेकिन अभी वो नहीं मिला था मार्केट में, इसलिए मैं अभी वो नहीं डाल रही हूँ। उसके साथ मैंने नमक मिलाया और उसे अच्छे से देखिए पीस पीस लिया और बारीक कर दिया। उसके बाद जिसमें मुझे पानी बनाना है उस बर्तन में मैंने पानी ले लिया। हम चार लोगों के लिए इतना पानी परफेक्ट है। ये है चार से साढ़े चार गिलास पानी, उसमें मैंने पूरी चटनी मिक्स कर दी और उसके बाद मैं उसमें मिला रही हूँ दो नींबू का रस। देखिए नींबू को पानी इतना अच्छा लग गया कि उसने डुबकी लगा दी उसके अंदर, लेकिन मैंने उसे अंदर रहने नहीं दिया और बाहर निकाल दिया। तो उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है जलजीरा पाउडर। आप चाहें तो पानी पूरी का मसाला भी इसमें ऐड कर सकते हैं। पानी पूरी का मसाला जो पैकेट आता है उसमें जलजीरे वाला पाउडर ही होता है, मैंने टेस्ट करके देखा है, तो इसके लिए मैं जलजीरा ही यूज़ कर लेती हूँ। उसके बाद मैं इसमें मिला रही हूँ हींग का पानी। ये सबसे मेन इंग्रेडिएंट है। आप जब भी पानी पूरी बनाएँ तो उसमें हींग ज़रूर डालें तीखे वाले पानी में, तो उसका सच में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। एक बार आप ट्राई ज़रूर करें। तो मैंने इसमें मिला दिया है हींग का पानी और उसे अच्छे से मिला के, और अब मेरा पानी ये वाला तो रेडी हो गया है, इसमें और कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। तो अब मैं पीस रही हूँ इमली जो चटनी बनाने के लिए मैंने भिगोई थी वो, तो उसे अच्छे से मैं पीस लूँगी। और एक जिस बर्तन में मुझे ये चटनी बनानी है उसके ऊपर मैंने स्ट्रेनर रख दिया है, क्योंकि इमली के अंदर बहुत सारे रेशे होते हैं तो वो अगर चटनी में हम खाते हैं तो खाने में अच्छा नहीं लगता है। इसके लिए इसको छानना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं स्ट्रेनर रख के उसे ये देखिए चम्मच से चला के अच्छे से हिला रही हूँ, ताकि जो हमारी इमली की चटनी है प्योर वाली वो नीचे आ जाए और जो कचरा है वो सब ऊपर रह जाए। पानी भी मैं डाल रही हूँ ताकि अच्छे से जो इमली का पल्प है वो अच्छे से नीचे आ जाए। तो इस वाली चटनी में मैं ज़्यादा पानी नहीं मिलाऊँगी, थोड़ी सी गाढ़ी ही रखूँगी इसको। तो इसमें मैं ऐड कर रही हूँ नमक और वही जलजीरा पाउडर और मिर्ची मैं इसमें नहीं मिलाऊँगी, सिर्फ खट्टी मीठी चटनी बनाऊँगी मैं। और हल्का सा मैंने इसमें डाला है पुदीना पाउडर जो मैं हमने सुखा के रखा हुआ है, मतलब पुदीने की पत्तियाँ हमने सुखा के रखी थी, उसका क्रश करके पाउडर बना के मैंने इसमें डाल दिया है। और जब मैंने इसमें डाला तभी मुझे याद आया कि मैंने तीखे पानी में भी पुदीना ऐड नहीं किया था, तो मैंने इसमें भी मिला लिया और अच्छे से चला के और इन दोनों चटनी और पानी दोनों को मैं ढक के रख दूँगी। उसके बाद मैं देखती हूँ कि कुकर में मेरे रगड़े का क्या हाल हुआ है, मतलब पका है या नहीं पका है। तो ये भी अच्छे से कुक हो गया था। अब इसको मैं जो पाव भाजी मेशर होता है उससे अच्छे से स्मैश कर लूँगी।
उसके बाद मैंने इसको टेस्ट किया था तो मुझे हल्का सा नमक कम लगा था तो मैं इसमें थोड़ा सा नमक और मिला के अच्छे से हिला के और फिर इसे भी ढक के रख दूँगी। तो अब मेरा पानी पूरी का सारा आइटम रेडी है। तो ये पूड़ियाँ तो हम लोग रेडीमेड ही ले आए थे मतलब हम हमेशा तो बनाते हैं, लेकिन आज मैंने नहीं बनाई, रेडीमेड मंगवा दी थी। तो तीखा पानी, मीठी चटनी, जो केले का मसाला होता है वो, नमक मिर्ची काला नमक, जलजीरा सब मैंने रख दिया था। और जो ये मिर्ची मैंने वॉश करके रखी थी उसको भी मैं एक कपड़ा मैंने बिछा दिया है, उसके ऊपर इसके जो ऊपर के डंठल होते हैं वो तोड़ के और रख दूँगी ताकि इसका जो पानी है वो अच्छे से सूख जाए। उसके बाद जब हम सोने जाएंगे उस टाइम पे मैं इसका जो कंटेनर है, मतलब जिसमें मैं मिर्ची भर के रखती हूँ, उसमें मैं इसको भर के और फिर फ्रिज में रख दूँगी। तो मैं इसी तरह से मिर्ची स्टोर करके रखती हूँ तो ये सात से आठ दिन तक भी ख़राब नहीं होती है। जो मिर्ची का कंटेनर है वो छेद, मतलब उसमें बहुत सारे छेद हैं, तो उससे ख़राब भी नहीं होती है। आपने देखा भी होगा काफ़ी टाइम मेरे वीडियोस में। मम्मी पापा खा रहे हैं खाना और मैं क्लीन कर रही हूँ बर्तन। जो भी बर्तन थे वो सब मैं क्लीन कर रही हूँ, ये तो थोड़े ही हैं। उसके बाद काफ़ी ज़्यादा बर्तन और निकल गए थे। सुबह हमने रोटी बनाई थी तो दो तीन रोटी का आटा और रखा हुआ था, तो मैंने उसे रहने नहीं दिया क्योंकि मुझे पता था कि शाम को पानी पूरी बनानी है तो अलग से फिर रोटी कौन बनाएगा, तो मैंने उसी टाइम पराठे बना लिए थे। तो वो पराठे मैं एक अलग से जो टिफ़िन का बॉक्स है उसमें भर के और फ्रिज में रख दूँगी। और रोटी का जो डिब्बा है, मतलब जो कैसरोल है, उसको अभी ही क्लीन करके रख दूँगी, तो सुबह में ये काम नहीं करना पड़ेगा। मैंने आपको बताया था कि मैं हमेशा इवनिंग में ही ये सारे काम कर लेती हूँ। जो रोटी का तवा होता है, रोटी का डिब्बा, पानी के बर्तन वगैरह सब कुछ मैं नाइट में ही क्लीन करके रख देती हूँ। और अगर लेट नाइट थोड़ी सी नीचे रहती हूँ नौ दस बजे तक तो बर्तन जमा भी दूँगी, अदरवाइज़ मैं कपड़े से पोंछ के बर्तन जमाना पसंद नहीं करती हूँ। मुझे इस काम में बहुत आलस आता है, तो मैं सुबह ही इसे जमाती हूँ। तो सारे बर्तन मेरे क्लीन हो गए हैं। देखिए सिर्फ पानी पूरी बनाई थी लेकिन बर्तन तो कितने ही हो गए थे, चाहे कोई भी डिश बनाओ तो पर बहुत सारे बर्तन हो जाते हैं। तो इस तरह से पापा मम्मी का तो खाना हो गया था, मेरा और मेरे हस्बैंड का बस बाकी है, तो वो अभी आ नहीं रहे थे इसलिए मैं आ गई ऊपर। और मेरे कपड़े फोल्ड करने का काम है और कुछ कपड़े मुझे प्रेस भी करने हैं। काफ़ी दिनों से एक दो साड़ियाँ मेरी रखी हुई है, मेरे हस्बैंड के भी कुछ कपड़े हैं, तो वो आ, मैं आयरन करके लगे हाथ उनको मैनेज करके रख दूँगी। काफ़ी दिन हो गए हैं, मतलब एक ना एक कपड़ा तो रह ही जाता है जब भी मैं आयरन करती हूँ। तो आज मैंने सोच लिया है कि आज तो सारे कपड़े ख़त्म करके ही रहूँगी। तो पहले तो मैं जो फोल्ड करने के कपड़े हैं हमारे डेली वाले वो फोल्ड करके व्यवस्थित करके रख दूँगी, उसके बाद मैं करूँगी आयरन।
तो सारे कपड़े फोल्ड करके मैंने मैनेज कर दिए हैं और अब जो जिस टेबल पे मैं आयरन करती हूँ वो टेबल आज मैं मेरे बेडरूम में ही लेके आ गई हूँ। मेरा ये पर्सनल एक्सपीरियंस है कि जो भी काम मैं अपने बेडरूम में बैठ के करती हूँ या अपने बेडरूम में करती हूँ तो मुझे लगता है कि मेरा वो काम फटाफट हो जाता है। मतलब मुझे इतनी शांति से मिलती है और मुझे बहुत अच्छा लगता है मेरे बेडरूम में। आ, शायद सबको ही लगता होगा, पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है। वैसे मुझे मेरे पूरे ही घर में अच्छा लगता है क्योंकि उसको हमेशा से अगर हम क्लीन करके रखते हैं तो हमें अच्छा ही लगेगा अपने घर में। आ, अपना घर किसको अच्छा नहीं लगता है, लेकिन बेडरूम में तो अलग ही मुझे मतलब आ, क्या मैं आपको बताऊँ, मैं एक्सप्रेस नहीं कर पा रही हूँ, बट मुझे आज ऐसा लगा कि मैं अपने बेडरूम में प्रेस करूँ तो मैं लेके आ गई। तो सबसे पहले मेरे जो हस्बैंड के कपड़े हैं वो मैं कर रही हूँ, उसके बाद मैं आयरन करूँगी अपनी साड़ियाँ। साड़ियों को आयरन करने में बहुत ज़्यादा मुझे आ, मतलब आलस आता है, लेकिन क्या करें, करनी ही पड़ती है। अभी जो मैं डेली में वियर कर रही हूँ वो सारी साड़ियाँ लगभग कॉटन की ही है। और आप लोग सोचते भी होंगे कि डेली यही की यही साड़ियाँ पहनते हो क्या, तो हाँ, हम लोग जो डेली की होती है, मतलब डेली जो घर में हो पहनते हैं वो तो छः से सात जोड़ी कपड़े ही हम लोग निकाल के रखते हैं। मैं क्या, हर कोई ऐसे ही करता है। बहुत रिच लोग जो होते होंगे वो शायद नहीं करते होंगे, लेकिन हमारा कल्चर तो यही है कि घर में मतलब जो हम डेली पहनते हैं, डेली काम करते हैं, उस टाइम पहनते हैं तो वो छः सात जोड़ी कपड़े ही हम लोग रखते हैं। तो इसीलिए मैं डेली व्लॉग्स बनाती हूँ, तो इसीलिए वही कपड़े आपको बार बार नज़र आते हैं। अदरवाइज़ मैं जब मंदिर वगैरह जाती हूँ तो मैं हमेशा अलग अलग साड़ियाँ पहन के जा तो इस तरह से आज का मेरा इवनिंग रूटीन ये था। आज भी मैंने सोचा था कि मैं कुछ ना कुछ cleaning करूँगी, लेकिन आज भी नहीं हो पाई। आ, पता नहीं दिन कहाँ निकल जाता है। साढ़े पाँच बजे आजकल मैं उठ जाती हूँ, फिर भी दिन ख़त्म हो जाता है। आज तो खैर मैं शॉप पे चली गई थी, उसमें मेरा सारा ही काम मतलब जो मैं जिस टाइम पे काम ख़त्म कर लेती हूँ उस टाइम पे नहीं हुआ, दो तीन घंटे में लेट चल रही थी। तो मेरी इस तरह से मैं साड़ियाँ भी आयरन कर रही हूँ, उसके बाद मैं इनको भी फ़ोल्ड करके और इनकी जगह पे मैनेज कर लूँगी। तो मैं हमेशा आपको कहती हूँ कि अगर आपको कुछ लगे कि सुधार होना चाहिए तो आप अपना सजेशन दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में। अगर आपको मेरी कोई बात अच्छी लगती है तो वो भी आप बता सकते हैं। अगर आप मतलब कोई रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि आप इस पे वीडियो बनाएं तो आप वो भी लिख सकते हैं कमेंट बॉक्स में, तो मैं वो रिक्वेस्टेड वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। ज़रूर कोशिश करूंगी कि आपकी रिक्वेस्ट को मैं पूरा कर सकूं। तो अगर आपको मेरा आज का ये व्लॉग ज़रा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और अपने आ, मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मुझे आप मोटिवेट करते रहें। टाइम टू टाइम मेरी एक सब्सक्राइबर मुझे अभी काफ़ी कमेंट्स कर रहे हैं कर रही है, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और उस उनके कमेंट से मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेट हो रही हूँ। सिर्फ एक ही कमेंट से मुझे इतना मोटिवेशन मिल रहा है, तो अगर आप लोग सभी कमेंट्स करेंगे तो मुझे और भी अच्छा लगेगा और मैं और भी अच्छे अच्छे वीडियोज़ आपके लिए लेके आऊँगी। तो मैं जल्द ही आपके लिए एक नया व्लॉग लेके आऊँगी और इस बार सोचूंगी सोच रही हूँ कि कुछ नया आपके लिए लेके आऊँ। तो जब तक मैं नया वीडियो बनाती हूँ और अपलोड करती हूँ तब तक के लिए bye bye and take care.